जय हिंद साथियों, नमस्कार, नमस्ते, गुड इवनिंग। आप सभी साथियों का Gk CLASSES में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। तो सभी साथी जल्दी से क्लास में जुड़ जाएंगे और अपने सभी साथियों में क्लास को शेयर कर देंगे। बहुत ही शानदार तरीके से आज की इस क्लास की हम लोग शुरुआत करने वाले हैं, तो उससे पहले सब लोग एक बार क्लास को शेयर कर दें। बात करें आज की इस क्लास की, तो जैसा आप लोग जानते हैं कि हम लोग UP B.ED प्रवेश परीक्षा में सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों की डिस्कस कर रहे हैं और हम लोग previous year के जो प्रश्न हैं जो अभी तक बीएड एग्ज़ाम में पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को डिस्कस कर रहे हैं। तो सभी साथी जल्दी से क्लास में जुड़ जाएं और अपने सभी साथियों में क्लास को शेयर कर दें, क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, ये बीएड एग्ज़ाम में पूछे जा चुके हैं। तो जल्दी से जुड़ जाएं आप लोग क्लास में। जो भी साथी चैनल पे नए आते हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, उसके बाद में आपको बेल आइकन को प्रेस करना है तथा ऑल पर क्लिक करना है। इससे क्या होगा कि जो भी क्लास का नोटिफिकेशन होगा वो आपको तुरंत मिल जाएगा। क्लास अगर आपको पसंद आती है तो क्लास को लाइक कीजिए, अपने सभी साथियों में शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्लास आपको कैसा लगा। क्लास की pdf फाइल पाने के लिए आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां से जाकर के आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस क्लास की शुरुआत करते हैं। उससे पहले एक बार पुनः आप सभी साथियों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और क्लास को अपने सभी मित्रों, अपने सभी साथियों में शेयर करें। चलिए बात करते हैं आज के पहले प्रश्न की। तो पहला प्रश्न कह रहा है कि कौन सी ठंडी जलधारा है। इसके लिए आपको चार ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन ए कहता है गाल्फ स्ट्रीम धारा, ऑप्शन बी है कनारी धारा, ऑप्शन सी है मोजाम्बिक धारा, ऑप्शन डी है अल्गुहास धारा। तो इनमें से कौन सी जलधारा ऐसी है जो ठंडी जलधारा है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कनारी धारा। कनारी धारा एक ठंडी जलधारा है, बाकी शेष सभी धाराएं गर्म जलधाराएं हैं। गाल्फ स्ट्रीम धारा ये एक गर्म जलधारा है, मोजाम्बिक धारा ये भी एक गर्म जलधारा है, अल्गुहास धारा ये भी एक गर्म धारा है, लेकिन कनारी धारा जो है ये एक ठंडी जलधारा है। कनारी की धारा अटलांटिक महासागर की जलधारा है। ये कहाँ की जलधारा है? तो याद रखेंगे आप लोग, अटलांटिक महासागर की जलधारा है ये।
कहाँ की जलधारा है? अटलांटिक महासागर की जलधारा है। तो option B is right answer हो जाएगा। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर दो की। ईस्ट की नीतियों से कौन सा प्रधानमंत्री सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ? ईस्ट की नीतियों से कौन सा प्रधानमंत्री सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ? ऑप्शन ए है H D Deve Gowda, option B है अटल बिहारी वाजपेयी, ऑप्शन सी है इंद्र कुमार गुजराल, ऑप्शन डी है मनमोहन सिंह। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C Indra Kumar Gujral. Indra Kumar Gujral ने गुजराल डॉक्ट्रिन नामक सिद्धांत दिया था। इंद्र कुमार गुजराल ने, याद रखेंगे आप लोग, गुजराल डॉक्ट्रिन नामक सिद्धांत दिया था। गुजराल डॉक्ट्रिन नामक सिद्धांत दिया था। अपने पूर्व के देशों से संबंध सुधारने का प्रयत्न किया था और ये ईस्ट की नीतियों से सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाले प्रधानमंत्री थे। ईस्ट इंडिया कंपनी की जो भी नीतियाँ थी उनसे ये ज़्यादा प्रभावित थे। तो option C is right answer. बात करते हैं प्रश्न नंबर थ्री की। ड्रिप सिंचाई किस राज्य में की जाती है? ड्रिप सिंचाई किस राज्य में की जाती है? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र, ऑप्शन डी है राजस्थान। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी राजस्थान। ड्रिप सिंचाई या जिसे एक और नाम से जानते हैं बूंद बूंद सिंचाई राजस्थान में की जाती है। इस विधि से सिंचाई करने पर अत्यधिक मात्रा में पानी की बचत होती है, इसलिए इसे ड्रिप सिंचाई यानी बूंद बूंद सिंचाई कहते हैं। इस सिंचाई में क्या होता है साथियों कि खेतों में पाइपों के द्वारा इसकी सिंचाई की जाती है और खेतों में थोड़ी थोड़ी दूरों पे एक टोटी होती है, उस टोटी को खोलने से ही सिंचाई होती है। वो एक फुहारे के रूप में इसकी सिंचाई की जाती है। वहाँ से बूंद बूंद पानी जो है वो फसलों की जड़ों में जाता है और उसके बाद फसल जो है उसकी सिंचाई होती है। तो option D is right answer होगा। ड्रिप सिंचाई जो है राजस्थान में की जाती है। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर चार की। भारत का सबसे बड़ा साक्षर प्रदेश है। ऑप्शन ए है केरल, ऑप्शन बी है महाराष्ट्र, ऑप्शन सी है आंध्र प्रदेश, ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। तो इसका सही जवाब होगा साथियों option number A Kerala. Kerala Bharat का सबसे साक्षर प्रदेश है। यहाँ की साक्षरता की दर की बात करें अगर हम लोग, यहाँ की साक्षरता दर की अगर मैं बात करूँ तो तिरानवे दशमलव नौ एक प्रतिशत यहाँ की साक्षरता दर है, जबकि भारत की साक्षरता दर जो है वो चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत है। तो दोनों प्रश्न यहाँ से बनते हैं। अगर आपसे केरल की साक्षरता दर पूछे तो तिरानवे दशमलव नौ एक प्रतिशत, और अगर आपको भारत की साक्षरता दर पूछे तो चौहत्तर दशमलव जीरो छः, और ये 2011 की जनगणना के अनुसार निश्चित है। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर पाँच की। किसी मनुष्य के शरीर का तापमान होता है, ऑप्शन ए कहता है कि अट्ठानवे डिग्री फ़ारेनहाइट, ऑप्शन बी कहता है कि अट्ठानवे डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन सी है अड़सठ डिग्री फ़ारेनहाइट या ऑप्शन डी है छियासठ डिग्री सेल्सियस। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए अट्ठानवे डिग्री फ़ारेनहाइट। किसी मनुष्य के शरीर का जो तापमान होता है वो अट्ठानवे डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। तो option A is right answer. बात करें प्रश्न नंबर सिक्स की, एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या है? एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन ए है National Council of Education Research and Training, option B है National Council of Education Reader and Training, option B C है National Committee of Education of Reader and Training. वहीं बात करें ऑप्शन डी की तो National Council of Economical Research and Training. तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। एनसीईआरटी का पूरा नाम National Council of Education Research and Training है। ठीक है, एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या है? National Council of Educational Research and Training. ठीक है, एनसीईआरटी की स्थापना अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखेंगे साथियों 1861 में इसकी स्थापना की गई थी। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर सात की। प्रश्न नंबर सात कहता है कि भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए है जवाहरलाल नेहरू को, ऑप्शन बी है सरदार वल्लभ भाई पटेल को, ऑप्शन सी है महात्मा गांधी या ऑप्शन डी रविंद्रनाथ टैगोर। तो इसका सही जवाब होगा साथियों option number B Sardar Vallabh Bhai Patel. Sardar Vallabh Bhai Patel को भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। इन्होंने भारतीय रियासतों के एकीकरण में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो इन्हें लौह पुरुष भी कहते हैं और गुजरात में इनका बहुत ही बड़ा स्तंभ है, आप सभी लोग उससे परिचित हैं। तो भारत का बिस्मार्क किसे कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर आठ की। सबसे बड़ा महासागर, सबसे बड़ा महासागर है, ऑप्शन ए है हिंद महासागर, ऑप्शन बी अटलांटिक महासागर, ऑप्शन सी प्रशांत महासागर, ऑप्शन डी आर्कटिक महासागर। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी प्रशांत महासागर। विश्व का सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है। अगर इसका क्षेत्रफल की बात हम लोग करें तो इसका क्षेत्रफल साथियों सोलह दशमलव, याद रखेंगे आप लोग, इसका क्षेत्रफल सोलह दशमलव पाँच सौ बहत्तर करोड़ वर्ग किलोमीटर है। सोलह दशमलव पाँच सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और ये विश्व का सबसे बड़ा महासागर है। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर नौ की। अंधेरा किसकी कृति है? अंधेरा किसकी कृति है? ऑप्शन ए है Akhilesh, option B Agnihotri, option C Jayaprakash, option D Anuj. तो इसका सही जवाब होगा साथियों ऑप्शन नंबर ए अखिलेश। अंधेरा जो है, अंधेरा नामक पुस्तक ये अखिलेश की कृति है। किसकी कृति है? अखिलेश की। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर दस की। तो साथियों क्लास को लाइक शेयर जरूर कीजिए, अपने सभी साथियों में शेयर कीजिए, क्योंकि ये सभी प्रश्न आपके बीएड एग्जाम में पूछे गए हैं और ये सभी प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों से आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा, ये अनुमान हो जाएगा कि बीएड में जीके जीएस के किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, किस टॉपिक से कितना प्रश्न आता है और प्रश्नों का स्तर क्या होता है। तो इन सभी बातों को आप लोग इस क्लास के माध्यम से सीख जाएंगे, इसको जान जाएंगे। तो सभी लोग से रिक्वेस्ट है कि क्लास को लाइक शेयर कीजिए और, और अधिक से अधिक संख्या में जुड़ने का प्रयास कीजिए। तो चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर दस की कि भारत में हरित क्रांति के पितामह कौन है? भारत में हरित क्रांति के पितामह कौन है? ऑप्शन ए है नॉर्मन बोरलाग, ऑप्शन बी है M S Swaminathan, option C है आर के नरसिंहन, ऑप्शन डी है डॉक्टर वर्गीज कुरियन। तो भारत में हरित क्रांति के पितामह कौन है? इसका सही जवाब होगा option number B M S Swaminathan.
एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का पितामह कहा जाता है। भारत में हरित क्रांति के पितामह एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है और इन्होंने भारत में कृषि के विकास को अत्यधिक बढ़ावा दिया। इन्होंने भारत में कृषि के विकास को अत्यधिक बढ़ावा दिया, इस वजह से इन्हें हरित क्रांति का पितामह कहा जाता है। बात करें प्रश्न नंबर ग्यारह की, राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन ए है उनतीस अगस्त को, ऑप्शन बी है पाँच सितंबर को, ऑप्शन सी है ग्यारह जुलाई को, ऑप्शन डी है पाँच अगस्त को। तो बताइए राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए उनतीस अगस्त को। राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। या हॉकी के जादूगर, याद रखेंगे आप लोग, या हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद की स्मृति में मनाया जाता है। मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर कहा जाता है और उन्हीं की स्मृति में राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। बात करें प्रश्न नंबर बारह की, किताब उल हिंद के लेखक कौन थे? किताब उल हिंद के लेखक कौन थे? ऑप्शन ए है अमीर खुसरो, ऑप्शन बी है मिनहाज उस सिराज, ऑप्शन सी है अलबरूनी, ऑप्शन डी है जियाउद्दीन बरनी। तो क्या होगा इसका सही जवाब? Option number C is right answer होगा। तो option number C is right answer होगा अलबरूनी। अलबरूनी किताब उल हिंद के लेखक था और यह महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। ये किसके साथ में भारत आया था? महमूद गजनवी के साथ भारत में आया था। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर तेरह की। जावा मानव से संबंधित है। जावा मानव संबंधित है। ऑप्शन ए है काकेशाइड प्रजाति से, ऑप्शन बी मंगोलायार्ड प्रजाति से, ऑप्शन सी निग्रोयार्ड प्रजाति से, या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी जावा मानव मंगोलायार्ड प्रजाति से संबंधित है। जावा मानव मंगोलायार्ड प्रजाति से संबंधित है। तो option B is right answer. चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर चौदह की। अनेकांत किस धर्म से संबंधित है? अनेकांत किस धर्म से संबंधित है? ऑप्शन ए है जैन धर्म, ऑप्शन बी है बौद्ध धर्म, ऑप्शन सी है ब्राह्मण धर्म, ऑप्शन डी है मुस्लिम धर्म। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए जैन धर्म, है ना। अनेकांत जो है ये जैन धर्म से संबंधित है। इसे स्यादवाद भी कहा जाता है, इसे स्यादवाद भी कहा जाता है और यह जैन धर्म का प्रमुख सिद्धांत है। ये क्या है? जैन धर्म का प्रमुख सिद्धांत है और इसे स्यादवाद भी कहा जाता है। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह की। तो अर्जुन पुरस्कार किससे संबंधित है? अर्जुन पुरस्कार किससे संबंधित है? ऑप्शन ए चलचित्र से, ऑप्शन बी खेलकूद से, ऑप्शन सी साहित्य से, ऑप्शन डी चित्रकला से। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी खेलकूद से। अर्जुन पुरस्कार खेल से संबंधित है और यह खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को दिया जाता है। तो अर्जुन पुरस्कार जो है वो खेलकूद से संबंधित है। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर सोलह की। तारीख ए फिरोज शाह किसकी रचना है? तारीख ए फिरोज शाह किसकी रचना है? Option A Ziauddin Barani, option B Amir Khusro, option C Ahmad Sirhindi, option D Firoz Shah Tughlaq. तो इसका सही जवाब होगा option number A Ziauddin Barani. Tarikh e Firoz Shahi Ziauddin Barani की रचना है। अफीक ने भी इसी नाम से एक पुस्तक की रचना की थी। अफीक भी एक इस पुस्तक की रचना किया था इसी नाम से। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर सत्रह की। तो प्रश्न नंबर सत्रह कहता है, लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन ए है Sikandar Lodi, option B Mahmud Lodi, option C Ibrahim Lodi, option D Bahlol Lodi. तो इसका सही जवाब होगा option number C Ibrahim Lodi. Lodi वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी था और 1526 ईस्वी में पानीपत के प्रथम युद्ध, याद रखेंगे आप लोग, 1526 में पानीपत के पहले युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराकर बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की थी। याद रखेंगे आप लोग कि पानीपत का जो प्रथम युद्ध था वो 1526 ईस्वी में हुआ था और इस युद्ध में इस युद्ध में यानी पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराकर बाबर ने मुगल वंश की नींव रखी थी, अर्थात मुगल वंश की स्थापना की थी। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 18 की। भ्रष्टाचार में सबसे ऊपर कौन सा देश है? Option A Somalia, option B Sri Lanka, option C America, option D Bharat. भ्रष्टाचार में सबसे ऊपर कौन सा देश है? इसका सही जवाब होगा option number A Somalia. Somalia जो है ये भ्रष्टाचार में सबसे ऊपर है। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 19 की। प्रश्न नंबर 19 कहता है कि दीन ए इलाही की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए है शाहजहां ने, ऑप्शन बी हुमायूं ने, ऑप्शन सी औरंगजेब ने, ऑप्शन डी अकबर ने। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अकबर ने। दीन ए इलाही की स्थापना अकबर ने पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में किया था और, और इसे तौहीद ए इलाही के नाम से भी जाना जाता है। तो दीन ए इलाही की स्थापना किसने की थी? अकबर ने की थी। कब की थी? पंद्रह सौ बयासी में, और इसे तौहीद ए इलाही के नाम से भी जाना जाता है। बात करते हैं प्रश्न नंबर बीस की। टीपू सुल्तान के पिता का नाम क्या था? टीपू सुल्तान के पिता का नाम क्या था? ऑप्शन ए है हैदर अली, ऑप्शन बी है अली मुराद, ऑप्शन सी है हैदर शेख, ऑप्शन डी है चिक्का कृष्णराज। तो सही जवाब हो जाएगा option number A Hyder Ali. Tipu Sultan के पिता का नाम हैदर अली था। टीपू सुल्तान के पिता का नाम क्या था? हैदर अली था। हैदर अली ने मैसूर राज्य में स्वतंत्र सत्ता की स्थापना की थी। तो अगर प्रश्न आपसे पूछा जाए कि मैसूर राज्य में स्वतंत्र सत्ता की स्थापना किसने की, तो हैदर अली ने किया था, जो कि टीपू सुल्तान का पिता था। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस की। धारा की इकाई क्या है? बताइए, धारा की इकाई क्या है? ऑप्शन ए है केल्विन, ऑप्शन बी है एम्पियर, ऑप्शन सी है ओम, ऑप्शन डी है कूलाम। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी एम्पियर। धारा जो कि विद्युत धारा की इकाई एम्पियर होती है, केल्विन का ताप होता है और ओम विद्युत प्रतिरोध की तथा कूलाम जो होता है विद्युत आवेश की इकाई होती है। अर्थात केल्विन जो है ये ताप का इकाई है, एम्पियर विद्युत धारा की इकाई है, ओम प्रतिरोध का इकाई है और कूलाम आवेश का इकाई है। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर बाईस की। कंप्यूटरों की मेमोरी मापी जाती है। कंप्यूटरों की मेमोरी मापी जाती है। ऑप्शन ए है एमबी में, ऑप्शन बी है एचबी में, ऑप्शन सी है सीबी में या ऑप्शन डी है डीबी में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एमबी में। ऑप्शन नंबर ए एमबी में। एमबी में कंप्यूटर की मेमोरी मापी जाती है। ठीक है, चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर तेईस की। प्रश्न नंबर तेईस कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस देश में अधिकतम संख्या में भाषाएं बोली जाती है? ऑप्शन ए है ब्रिटेन, ऑप्शन बी है यूएसए, ऑप्शन सी है भारत, ऑप्शन डी है फ्रांस। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी भारत। जी साथियों, हमारे भारत में संविधान के अंदर आठवीं अनुसूची के अंदर बाईस भाषाओं को राज्य भाषा का दर्जा दिया गया है। और वहीं हम लोग बात करें तो हमारे भारत में चार सौ अड़सठ से अधिक बोलियां बोली जाती है। तो सबसे अधिक संख्या में भाषाएं हमारे भारत में बोली जाती हैं। चलिए बात करते हैं प्रश्न नंबर 24 की कि भारत में रेडियो प्रसारण का प्रारंभ किस वर्ष हुआ? तो ऑप्शन ए कहता है 1927 ईस्वी में, ऑप्शन बी कहता है कि 1930 ईस्वी में, ऑप्शन सी है 1936 में या ऑप्शन डी उन्नीस सौ सत्तावन में। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए 1927 में। भारत में रेडियो प्रसारण का प्रारंभ 1927 ईस्वी में हुआ। बात करें आज के आखिरी प्रश्न की, तो प्रश्न नंबर 25 कह रहा है कि संविधान के अधीन निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार नहीं रहा, यानी ऐसा कौन सा मूल अधिकार है जो अब मूल अधिकार नहीं रहा। ऑप्शन ए कहता है शिक्षा का अधिकार, ऑप्शन बी कहता है कार्य का अधिकार, ऑप्शन सी कहता है संपत्ति का अधिकार, ऑप्शन डी है विधि के समक्ष समता का अधिकार। तो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी संपत्ति का अधिकार। हमारे संविधान में मूल अधिकार दिए गए हैं और इन मूल अधिकारों में से जो संपत्ति का अधिकार था ये अब मूल अधिकार नहीं है, इसे मूल अधिकार से हटा दिया गया है। तो साथियों, आज की इस क्लास में हम लोगों ने जीके जीएस से संबंधित महत्वपूर्ण 25 प्रश्नों को डिस्कस किया जो कि आपके UP B.ED में 2014 में पूछे गए हैं। तो ये प्रश्न आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों को आप बार-बार रिवाइज कीजिए, इनका रिवीजन कीजिए, इससे आपको ये पता लग जाएगा कि UP B.ED में जीके जीएस के किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आज की इस क्लास को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।